हलो मेरे प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सब लोग आशा करती हूं कि आप सब लोग बहुत ठीक होंगे बहुत अच्छे होंगे स्वागत है आपका आपकी अपने हिंदी की कख्षा में मैं आपकी दोस्त हिंदी अध्यापिका आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूं बच की दीनक्ष्णों के चार अक्ष्णों के ऊफ जब मत झा शीकונה जाएं देखे क्या करते हैं आज हम चीखने जा रहे हैं पड़ो और समझो है चलिक चल करते अपना कि बचो यह जो है यह किस चीज का चितर है यह कल नम का च्टर हैं तो कलम हम कैसे पढ़ेंगे और कैसे लिखेंगे आइए देखते हैं क कल लग-लग लिखा है ना मा और हम इसको एक साथ लिखेंगे तो कैसे बोलेंगे अभी तो मैं बोली ति क Ah सब अब हम एक साथ बोलेंगे तक लामा कलम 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 मातर उ हुस्मात यह कथे बोलें माटर मतर मागरा मागरा मगर मागरा मगर और अब है नहार अब अटक के बोल रहे हैं नहार अब एक साथ बोलेंगे नहार नहर माहाला माहाला इक अठे बोली माहाला महल साड़का साड़क बाटाना बाटाना बटन शाहदा शाहदा शहद हावाना हावाना हवन इक अठे बोलेंगे जब हावाना हवन अब तीन अक्षों से बने शब्दों को पढ़ेंगे और समझेंगे दागारा डगर लाहारा लहर ठेहर ठेहर राताना राताना इक अठे बोलेंगे राताना रतन नाहारा नहर खाबारा खबर को एक साथ बोलेंगे खाबारा खबर रामाना रामाना रमन दामाना दामान दा मन बाचाता अब इकटे बाचाता बोलेंगे बाचाता बचत गालाता अब एक साथ बोलेंगे गालाता गलत जलका जलक पलक पलक गागान गगन मागान चमान चमान शयान एक साथ बोलेंगे शयाना शयान कासामा अभी कासामा अब एक साथ बोलेंगे कासामा कसम सामाझा सामाझा एक अठे सामाझा समझ चाहला, चाहला को एक साथ बलेंगे चाहला, चहल पाहला, पाहला, पाहल को एक साथ बलेंगे पाहला, पहल लाटाका, लाटाका, लटक पाकाडा, पाकाडा को एक साथ बलेंगे पाकाडा, पकड नामाना, नामाना, नमन और बच्चों हम किस चिसका अभ्यास कर रहे हैं? हम तीन अक्ष्रमाले शबनों का अभ्यास कर रहे हैं और अब तीन अक्ष्रम का मेर मादाना मदन, बादाना बदन, चमाना चमन, हावाना हवन, गागाना गगन, नामाना नमन आगरा अगर, मागरा मगर, नागरा नगर, खाबरा खबर, कामारा कमर, डगरा डगर माहा का महक, काना का कनक, भाना का भनक, जाना का जनक, साबक का सबक, नामा का नमक गरमा गरम, नारमा नरम, शरमा शरम, धरमा धरम, परमा परम और भरमा भरम हमने क्या किया बच्चों? हमने तीन अक्षिनों वाले शबनों का मेल जो था उसका हमने अभ्यास किया और कैसे किया जोर जोर से बोल बोल गे और अब हम दो शब्दों के मेल से बने वाक्यों का अभ्यास करेंगे शहद रख कालाश कलश भारा भर कलश भर आब अब सामाजा समझ बादाना बदन धका धक बदन धक नामाना नमन कारा कर नमन कर उपारा उपर चाड़ा चड़ उपर चड़ भाजाना भजन कारा कर भजन कर भाटा का भटक माता मत भटक मत नाथा नथ पाहाना पहन नथ पहन मादाना मदन ठाहारा ठहर मदन ठहर आटा का अटक माता मत रपाटा रपट माता मत रपट मत हावाना हवन कारा कर हवन कर आकाडा अकड माता मत रपक मत वचना वचन कारा कर वचन कर उधारा उधर चाला चल उधर चल भागाता भगत मबाना बन भगत बन सराला सरल कर सरल कर कालाशा कलश राखा रख कलश रख पावाना पवन चाला चल पवन चल कालामा कलम पाकारा पकड कलम पकड पाहाला पहल कारा कर ताहाला टहल माता मत भावाना भवन चाला चल भवन चल तो बच्चों हमने क्या किया था भी हमने अभ्यास किया दो शब्दों के मेल से बने वाक्यों का और अब हम कर रहें तीन शब्दों के बने में वाक्यों करा ठीक है आमाना अमन बाताखा बतक पाकाडा पकड़ आटा का अटक माटा का मटक मत भागाता भगत भाजाना भजन कर भकत भजन कर चमन कमल पकडा पकड़ साराल सरल डागरा ठगर सरल डगर चल मातरा मतर गरामा गरमकारा कर मतर गरम कर और अब चार शाब्दों के मेल से बने वाख्य है पवन पवन रबडा रबड कला मकलमपकडा पकड मैंने एक साथ बोलाई से अब देखो कादम कदम इसा इस कदम इस तरफ तरफ रखा रख कदम इस तरफ रख्य मैं इसे वाक्य में बोल रही हूँ माटा का मटक करा कर मटक कर माता मत चाला चल मत चल मटक कर मत चल कलम पकड उचला उचल माता मत उचल मत अब इसको एक साथ बोलेंगे कलम पकड उचल मत साड़ा का सड़क पारा पर सड़क पर माता मत जगला जगल सड़क पर मत जगल गलत जगह मत ठहरा ठहर तो अभी हमने क्या किया, हमने चार शब्दों के मेर से बने वाक्य करे थे और अब हम करेंगे पाँच शब्दों के मेर से बने वाक्य सबसे पहले है बस पकड करा कर शहर शहर चल बस पकड कर शहर चल चामाना चमन साबा का सबक चमन सबक सामाजा समझ करा कर पाड़ा पड़ चमन सबक समझ कर पड़ आमाना अमन बाताखा बत्तक पारा पर अमन बत्तक पर नाजारा नजर राखा रख मादाना मदन कामारा कमर मदन कमर कस कारा कर पकड़ अब इसको पूरे संटेंस पूरा वाक्य बोलेंगे मदन कमर कसकर पकड और अब तीन अक्ष्णों से बने वाक्यों को पढ़ो और समझो अजय सडक पर मत ठेहल अजय सडक पर मत ठेहल आकड कर मत चल इधर उधर मत भटक रतन नहर तक चल अब चल कर सबक पढ़ बस पर मत लटक गरम गरम मतर चक मगन कलश उधर मत रख इधर उचक उचक कर मत चल महक यह शहद चक बहन इस जगा मत ठेहर यह बत्तक मत पकर तो बच्चों अभी हमने क्या किया था अभी हमने पांच शब्दों के वाकियों बने बेलों का उभ्यास किया था और अब है आओ कुछ करें चलिए देखते हैं हमें इसमें क्या करने को बोला है वर्णों का मेल हमें वर्णों का मेल करना है तो सबसे पहले हमें सबसे पहले क्या लिखा है इनको हमें मिला के लिखना है तो सबसे पहले कौन सा वर्ण है कौन सा अक्षर है ना फिर क्या है क्या है का और फिर ला और इसको अगर हम बिलाएंगे तो क्या बन जाएगा ना काला नकल अब अगला वर्ण है जो है अगला अक्षर है वा फिर है जा और ये ना इसको मिला के क्या बन गया वा जाना वजन अब है अगला मारा अक्षर फा फिर सा फिर ला क्या बन गया फासल फसल इसी तरह तरफ क्या बन गया तरफ तरफ अब यहां पर कौन सक्षर लिखा है यह लिखा है जह हमने यह से लिए ट और यह लिए लिए का जहता का जहता का जहतक ना मा का अगर हम मेल से पढ़ेंगे तो क्या बन जाएगा ना मा का नमक ऐसे ही पाहाना क्या बन गया पाहाना पेहन अब क्या है अ त और यह का अटक का अटक का अटक तो हमने वर्णों के मेल से शब्द बनाए और अब हम देखेंगे चित्र देखकर हम वाक्यों को पूरा करेंगे देखिए कुछ चित्र बने वे हैं हमें पहले इन चित्रों को समझना है और फिर हमें इनके वाक्यों को पूर्ण करना है सबसे पहले बच्चा है इसके बात में क्या है अरे मगर मत पकड तो यहाँ पर क्या जाएगा भरत मगर भरत किसको पकड़ा हुए इसने मगर को पकड़ा है न तो हमने यहाँ पर लिख दिया भरत मगर मत पकड अब है भगत भगत क्या कर रहा है यह भगत भजन कर रहा कर लिखा हुआ है तो हमने लिख दिया भगत भजन कर और आप यहाँ पर हमारा क्या लिखा है चित्र देकर शब्द लिखने है अब हमने चित्र देखे हैं हमें यहाँ पर इनके शब्द लिखने हैं सबसे पहले क्या बना है यह बना हुआ है यह क्या बना है बच्चों यह बना है बटन और यह क्या बनी है क्वेक क्वेक बतक कैसे लिखेंगे बतक और यह है कलश कलश तो हमने क्या किया हमने चित्र देखकर उनके हमें उनके शब्द लिखे और आप क्या करना है इसके बाद बच्चों आपका जो कार है वो यह है आप इसकी बहुत अच्छे से पहचान करेंगे दो अक्षों के शब्दों को तीन इनकी बहुत सारा इनको दोहराएंगे इनकी पुन्रावरत्ती करेंगे और बहुत जल्दी कुछ लेया लेकर हम आपके समक्ष प्रस्तुत होते हैं तब तक के लिए आभाई